चलिए, अब तो हमने बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़ लिए हैं। अब NCERT का क्वेश्चन नंबर फोर का पहला भाग सॉल्व करते हैं। यहाँ हमें एक बहुपद दिया हुआ है और हमें बताना है कि इसका घात क्या होगा। हम जानते हैं कि किसी बहुपद में चर x की अधिकतम घात ही उस बहुपद का घात होता है और यहाँ पर पहले पद में x की घात तीन है और दूसरे पद में x की घात दो है और तीसरे पद में x की घात एक है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि तीन सबसे बड़ा नंबर है, इसलिए बहुपद की घात तीन हो जाएगी। अब इसी क्वेश्चन का तीसरा भाग सॉल्व करते हैं। पहले पद में t का घात एक है और दूसरा पद अचर है, इसलिए इसमें t का घात शून्य हो जाएगा और यहाँ पर हाईएस्ट घात एक है, इसलिए बहुपद का घात एक होगा। अब क्वेश्चन नंबर फोर के बाकी पार्ट्स घर पर सॉल्व करने का प्रयास करें।